हेलो फ्रेंज में हुने हैं मैजिकल रेसिपीज में आप सभी का स्वागत है कॉफी फीना तो हर किसी को पसंद है चाहे हो ठंडी हो या गरम तो आज की हमारी रेसिपी है कैफे स्टाइल कोल्ड और होट दोनों तेकी की कोफी की तो चलिए इसे फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं कैफे स्टाइल कोफी बनाने के लिए हम सबसे पहले कोफी को त्यार कर लेंगे तो यहाँ पर हम एक बोल में 4 टेबल स्पून कोफी ले लेंगे आप किसी भी ब्रैंड की कोफी का इस्तिमाल कर सकते हैं और साथी साथ हम यहाँ पर लगबग उसकी डवल कॉंटेटी यानि की 8 टेबल स्पून चीनी ले सकते हैं आप अपने हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं अब हम इस पर 4 टेबल स्पून पानी डाल देंगे अब इन सारी चीजों को मच्चे से बीट कर लेंगे आपके पस अगर हैंड ब्लेंडर नहीं है तो आप इसे मिक्सी में भी ब्लेंड कर सकते हैं तो लगबग इसे आपको त्यार करने में 5 मिले टाइम लगी जाएगा और इस प्रॉसेस से आपकी कॉफी बहुत ही अच्छी क्रीमी और जागदार बनती है तो देखे कॉफी की कॉंटिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और ये बहुत दी लाइट और क्रीमी बन चुकी है तो इस स्टेज में हमारी कॉफी त्यार है अब इसे हम एयर टेट कंटेनर में डाल लेंगे और इसे हम स्टोर करके एक महीने तक फ्रीज में रख सकते हैं और जब भी आपको मनगरे कॉफी पीने की आप इसे लिका लिए और कॉफी बनाये और पी लेजिए तो हैणा आसान तो हम पहले कोफी बना कर त्यार कर लेते हैं कोफी कोफी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक मीक्सर गैन्डल ले लेंगे अब हम इसमें दो टेबल स्पून तयार किया हो कॉफी को डाल देंगे और साथ ही साथ हम दो स्कूप भैनेल आइसक्रीम की डाल देंगे यहाँ पर हमारी जो आइसक्रीम थोड़ी से मेल्ट हो जूगी थी क्योंकि गर्मी बहुत ही जादा है आप चाहे तो यहाँ पर चॉकलेट आइसक्रीम का भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब हम इसमें दूद डाल देंगे दूद हमारी अच्छे से ठंडी होनी चाहिए अब यहाँ पर हम थोड़ी से बरब भी डाल देंगे अब इन सारी चीजों को हम एक बर ग्राइंड कर लेंगे हमने इसे ग्राइंड कर लिया है तो देखे हमारी कैफे स्टाइल जागदर कॉफी बन के तयार है कॉफी को सर्फ करने के लिए यहाँ पर हम ग्लास ले लेंगे और इसे हम थोड़ा से डेकोरेट कर देंगे चॉकलेट कनास को हम इस तरीके से ग्लास में डाल देंगे अब हम ग्लास में कॉल्ड कॉफी को डाल देंगे कॉल्ड कॉफी में जो जाग बना था वो भी हम इसके उपर डाल देंगे अब हम उपर से इसमें थोड़ा सा वैनिला आइस्क्रीम डाल देंगे इसे और भी चादर फ्रेजेंटेबल बनाने के लिए उपर से हम थोड़ा सा चौकलेट गनास को डाल देंगे तो देखिए हमारी कोल कोफी बनकर तयार है अब चलिए हम होट कोफी भी बना लेते हैं तो यहाँ पर हम तयार किया हुआ दो टेबल स्पुन कोफी ले लेंगे और थोड़ा सा गरम दूद ले लेंगे और इसे हम अच्छे से पहले मिला लेंगे तो देखिए हमने अपर इसे अच्छे से मिला लिया है अब हम इसमें उपर से गरम दूद डाल देगे तो देखिए हमारी फटा फट से होट कोफी भी बनकर तयार हो गई है तो इन दोनों तरीकी की कोफी को आप घर में अराम से ट्राइ कर सकते हैं आपको एक बार ही इस मिक्सर को बना कर फ्रीजर में रख देना है आपको जब भी मनकर एक कोफी पीनी की आप इसे लिका लिए और होट कोफी बनाए या फिर कोफी दोनों तरीकी की कोफी ही से आप बना सकते हैं बिल्कुल कैफे स्टाइल कॉफी हमारी बनकर त्यार है आप इस कॉफी रेसीपी को आप जरूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत ही पसंद आने वाला है अगर आपको मेरी आज की रेसीपी अच्छी लगी हो तो प्लीज भीडियो को लाइक कर दीजिए सेयर कर दीजिए और च